देवी और सज्जनों, जय हिंद। आज एक बार फिर मैं आपको सोल्जर वॉइस चैनल पे स्वागत करता हूँ। हम आप सभी को पता है, जो भी मुद्दे लेके आते हैं वो सेना से संबंधित, देशभक्ति से संबंधित और उन वीर सपूतों से संबंधित जिन्होंने देश के लिए कुर्बानियां दी है। आज हम बात करेंगे उस धोखेबाज विस्तारवाद चीन की, जिसके साथ 14 देशों की बाउंड्री लगती है और 14 के 14 देशों के साथ में उनका कोई ना कोई झगड़ा चल रहा है, जिसमें हिंदुस्तान भी शामिल है। पिछले 50 साल से हम उनके साथ में जो हमारा चलता रहा है, 1950 की अगर मैं बात करूं तब से हम उनसे परेशान हैं। उनके खासकर मैं एक एक करके आपको कंट्री बताऊंगा जो उनसे दुखी है, जिनका सीमा का उनके साथ में विवाद है। इंडोनेशिया की बात करें, दक्षिण चीन सागर के कुछ इलाकों पर इंडोनेशिया का अधिकार है, जो कि चीन का कहना है कि वह पूरा इलाका उसी का है। उसके बाद में बात आती है सिंगापुर की। सिंगापुर के साथ चीन का विवाद दक्षिण चीन सागर को लेकर ही है। चीन यहाँ मछली मारने को लेकर के कई बार सिंगापुर से अपनी आपत्ति दर्ज करा चुका है। पाकिस्तान, चीन का अपने घनिष्ठ मित्रों देश पाकिस्तान के साथ भी सीमा का विवाद है। हालांकि पाकिस्तान हाल के दिनों में चीन के पीछे झुक चुका है। आने वाले दिनों में यहाँ पूरी तरह से चीन का कब्जा होने की आशंका जताई जा रही, क्योंकि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट पाकिस्तान के चीन लेकर के आ रहा है, इसलिए पाकिस्तान चुपचाप है, बिकॉज पाकिस्तान भिखारी बन चुका है। चीनियों की सारी रहमों कर्मों पे वो पल रहा है, अपने देश के लोगों को पाल रहा है। बात करते हैं मलेशिया की। दक्षिण चीन सागर में ये भी देश आता है जिन तटीय द्वीपों पर मलेशिया का अधिकार होना चाहिए, चीन उन्हें हमेशा अपना मानता आया है। कजाकिस्तान भी उसका पड़ोसी है और दुखी है चीन से। चीन का अपने सीमावर्ती कजाकिस्तान के साथ भी सीमा विवाद है। हालांकि हाल ही में दोनों देशों के बीच समझौते भी हुए हैं, लेकिन चीन अपने समझौते पे कभी रुकता नहीं है। किर्गिस्तान और तजाकिस्तान के साथ में भी यही है। चीन का दावा है कि किर्गिस्तान और तजाकिस्तान के बड़े हिस्से पर उसका अधिकार है, क्योंकि 19वीं सदी में उसने इस भूभाग को युद्ध में जीता था। अफगानिस्तान की बात करें, चीन और अफगानिस्तान के बीच भी 92.45 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है। इस बॉर्डर पर पड़ते सारे प्रांत दुखी हैं चीन के हस्तक्षेप से। इस क्षेत्र को लेकर दोनों देशों के बीच विवाद बहुत पुराना है। वर्ष उन्नीस में समझौते के बावजूद चीन अफगानिस्तान के बड़े भूभाग पर अपना आधिपत्य जताता रहा है। रूस की बात करें, हालांकि आज चीन का रूस का महत्वपूर्ण सामरिक सहयोगी माना जाता है, क्योंकि अमेरिका चाइना के खिलाफ खड़ा है, इसलिए रशिया और चीन आपस में कभी नज़दीक आ गए। लेकिन रूस और चीन के आपसी संबंध हमेशा शांतिपूर्ण नहीं रहे। इन दोनों के देशों के बीच में लड़ाई भी हो चुकी है कुछ वर्ग किलोमीटर सीमा को लेकर के। दोनों देशों के बीच कई समझौते भी हो चुके हैं, लेकिन अब तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया है। उन्नीस सौ उनहत्तर में रूस और चीन के बीच में युद्ध हुआ था सीमा को लेकर के ही। फिर बात करते हैं जापान की, जो एक बहुत समृद्ध देश है, जो इनके काबू में नहीं आया है। चीन सागर में स्थित सेनकाकू द्वीप पर जापान का आधिपत्य है। चीन का कहना है कि इस द्वीप पर उसका ऐतिहासिक अधिकार और वर्ष अठारह सौ चौहत्तर तक यह द्वीप उसकी बंदरगाह शहर रहा है। इसे लेकर सन 1900 में साइनो जापान युद्ध दो तक हो चुका है। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान यह द्वीप यूनाइटेड स्टेट्स का हिस्सा भी बन चुका है। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जापान ने इसे अमेरिका को सुपर्द कर दिया था और बाद में अमेरिका ने इसे उन्नीस सौ बहत्तर में जापान को वापस दे दिया था। मैं बात करूं मंगोलिया की, जो एक छोटा सा कंट्री है, अगेन उनका जो ट्राइब है वो सेम ट्राइब चाइना में भी है। चीन का मानना है कि युआन राजवंश के शासक मंगोलिया भी उसका हिस्सा रहा है। हालांकि सच्चाई यह है कि मंगोलिया के चंगेज खान ने चीन पर अपना आधिपत्य जमा लिया था। दक्षिण कोरिया जो एक बहुत बदनाम कंट्री है, जिसका शासक पूरे दुनिया के खिलाफ, मानवता के खिलाफ काम कर रहा है, दक्षिण कोरिया पूर्वी चीन सागर में कई इलाकों पर लंबे समय से अपना कब्जा जमाए हुए है। हालांकि चीन का कहना है कि पूरे दक्षिण कोरिया पर उसका हक है। यहाँ उसने ऐतिहासिक तथ्यों का हवाला देते हुए, जिसमें कहा गया है कि दक्षिण कोरिया पर चीन के युआन राजवंश का शासन रहा था, वो उस पर भी अपना दावा जता रहा है। फिलीपींस और कंबोडिया अगेन जो इंडो चाइनीज कंट्रीज हैं, उनके साथ में भी इसका संबंध ठीक नहीं है। फिलीपींस कंबोडिया की ज़मीन पर भी चीन बार बार अपना हक जताता है और यूएनओ में कभी कहीं कभी कहीं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर इस बात को उठाता रहता है। भारत के बारे में तो हम डिटेल में एक और वीडियो लेकर के आएंगे, लेकिन 1950 से लेकर आज तक भारत के साथ उसके संबंध ठीक नहीं रहे हैं। उन्नीस सौ बासठ का युद्ध भी इसी का परिणाम था। सिक्किम जो पहले एक अलग कंट्री था, 74 में वो हिंदुस्तान का हिस्सा बना, उसके साथ भी इसके संबंध ठीक नहीं थे। डोकलाम इलाके में चाइना सड़क बना रहा है। डोकलाम के पठार में ही चीन, सिक्किम और भूटान के बॉर्डर मिलते हैं। भूटान और चीन इस इलाके पर अपना अपना दावा करते हैं। भारत इस विवाद में भूटान के साथ खड़ा है, क्योंकि हमारी 1950 की संधि है उनके साथ में कि अगर कोई अटैक भूटान पे होता है वो अटैक हिंदुस्तान पे माना जाएगा। भारत में ये इलाका डोकलाम और चीन में डोकलाम कहलाता है। डोकलाम के ऊपर आपको पता है कितना विवाद पीछे रहा था, दोनों सेनाएं आमने सामने थी। उत्तर कोरिया के बारे में मैं बता चुका हूँ, उनके साथ में भी इनके संबंध ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं। तिब्बत, तिब्बत के कुछ हिस्सों को लेकर भूटान और चीन में तनातनी है। इनमें से 10 से अधिक क्षेत्र हैं। भूटान, मौजूदा समय में भूटान जैसे मैं बताया डोकलाम के कारण काफ़ी न्यूज में रहा है पिछले काफ़ी दिनों से। आगे मैं और एक देश की बात करूंगा, जो म्यांमार, जो बर्मा है, बर्मा का बॉर्डर भी चाइना के साथ में लगता है। पिछले पाँच साल से चीन करीब पैंतीस देशों को हथियार एक्सपोर्ट कर रहा है। इसके खरीदार देशों के मुख्य रूप में कम आय वाले देश है, जो गरीब कंट्री है, वो इनसे हथियार खरीदते हैं। आपको पता है वहाँ की टेक्नोलॉजी कैसी है। चीन के हथियार निर्यात का करीब तीन चौथाई हिस्सा केवल पाकिस्तान और बर्मा को जाता है, जिसको म्यांमार भी हम बोलते हैं। दूसरी तरफ़ म्यांमार के साथ चीन की सीमा लगती है। चीन के युआन राजवंश के समय बर्मा, म्यांमार चीन का हिस्सा रह चुका है, ऐसा वो क्लेम करते हैं इतिहास को आधार मानते हुए। चीन ने म्यांमार के बड़े भूभाग पर अपनी दावेदारी कर रखी है। ब्रुनेई अगर एक छोटा सा कंट्री है दक्षिण चीन सागर में, उसके अंदर जितने भी कंट्री हैं, छोटे छोटे टापू हैं, प्लेट्यूज हैं, सबके साथ में चाइना के संबंध खराब चल रहे हैं। दक्षिण चीन सागर में कुछ तटीय द्वीप पर ब्रुनेई का कब्जा रहा है। हालाँकि चीन को लगता है कि यह उसका इलाका है, उसके साथ भी उनके शिप्स जब जाते हैं, मालवाहक शिप जाते हैं, उनके लिए भी चाइना बार बार अपने वहाँ पे शिप खड़े कर देता है, बोलता है ये मेरा एरिया है, क्योंकि इसका नाम ही दक्षिण चीन सागर है, इसलिए चीन अपना दावा उस पर पेश करता है। वियतनाम जो एक बहुत छोटा सा कंट्री है, लेकिन उसने अमेरिका जैसे कंट्री को, चाइना जैसे कंट्री को 1979 में इंडो साइनो वियतनाम वार जो हुआ था उसमें बता दिया था वियतनाम की सेना ने कि हम क्या हैं। उसके ऊपर भी ये अपना अधिकार जमाता है, उसके कुछ जो हिस्सा है भूमि का, उसके ऊपर अपना ये बोलता है कि मेरा हिस्सा है। लाओस, आगे लाओस, कंबोडिया, वियतनाम, तीनों इंडो चाइनीज कंट्री है, छोटे छोटे कंट्री हैं। इसके चीन के मुताबिक युआन राजवंश के शासनकाल में लाओस पर उसका अधिकार रहा है। वही वजह है कि जब जब अब भी लाओस को अपना हिस्सा मानता है, चीन खुले तौर पर कहता है कि ताइवान चीनी गणराज्य का हिस्सा है, हालाँकि ताइवान इस बात का पुरजोर विरोध करता है। मैं यहाँ आपको बता दूँ, ब्रिटिश जैसे क्लेम करे, ब्रिटिश पर बोलते पहले कभी सूर्यास्त नहीं होता था। अगर ब्रिटिश आज भी क्लेम करे कि हिंदुस्तान ही मेरा हिस्सा था, बांग्लादेश ही मेरा हिस्सा था, पाकिस्तान भी मेरा था, ये भी मेरा था, वो भी मेरा था, तो कौन मानेगा दुनिया के अंदर? आज चाइना को भूलना पड़ेगा कि वो हमेशा अपने राजवंश की बात करता है कि अगल बगल देशों में उसका उस टाइम पे शासन रहा है। That doesn't mean कि वो ज़मीन, वो क्षेत्र, वो कंट्री उसका एरिया है। हम सभी निंदा करते हैं चीन की इस विस्तारवादी नीति को। बार बार हमारे इंडियन बॉर्डर पे, चाइना बॉर्डर के ऊपर, लद्दाख से लेकर के तवांग तक, अरुणाचल प्रदेश तक उसने तंग कर रखा हमारी सेना को। बार बार हमारी सेनाओं को वहाँ उनके सामने खड़ा होना पड़ता है और कभी मुंह की भी खा रहे हैं, जैसे गलवान घाटी में उन्होंने पीछे मुंह की खाई, सैकड़ों लोगों को उनको हमने हताहत किया, हमें भी अपने कुछ जवानों को खोया। मैं चीन को खास करके अपने इस वीडियो के माध्यम से एक मैसेज देना चाहूँगा कि वो अपनी विस्तारवादी नीति से वापस आए, अपनी भूमि को ही रख करके उसको संभाले, अपने लोगों को संभाले। बाहर के देशों के इंटरनल मैटर्स में आप इंटरफेयर ना करें। दोस्तों, इसी के साथ एक और मैं वीडियो लेकर आऊँगा तो इसी से संबंधित है कि चाइना के साथ में उसका भूमि विवाद, बाउंड्री विवाद क्यों चल रहा है, क्या कारण है, कब से चल रहा है, किस किस एरिया में वो क्लेम करता है हिंदुस्तान के उसके ऊपर। मैं एक वीडियो गलवान के जो घटना हुई थी उस पर भी लेकर के मैं आऊँगा, जिसमें मैं क्लियर बताऊँगा गलवान घाटी में 16 जून 2020 को क्या हुआ था, हमारे सैनिकों ने क्या किया था, क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, उसके परिणाम क्या थे। इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद।